हेलो everyone, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel let's learn everyone पर, जहां आप सीखते हैं वोकेबलरी और अपनी इंग्लिश को बनाते हैं इफ़ेक्टिव। आज की वीडियो में मैं लेकर आई हूं आपके लिए कुछ Advanced English vocabulary, जिनको आप अपने डेली कॉन्वर्सेशन में यूज़ करके अपने वोकेबलरी बैंक को एनहेंस कर सकते हैं। तो चलिए करते हैं वीडियो स्टार्ट। वीडियो स्टार्ट करने से पहले रिक्वेस्ट है, प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक नहीं किया है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और शेयर करें। फर्स्ट वर्ड है कॉन्स्ट्रू। कॉन्स्ट्रू एक वर्ब है जिसका मतलब होता है किसी बात का विशेष अर्थ लगाना, मतलब कि किसी बात को एक अलग ही या विशेष तरीके से समझना। जैसे हम किसी का बिहेवियर देख के, एक ही बार के बिहेवियर को देख के सोच लेते हैं कि वो बुरा व्यक्ति है या अच्छा व्यक्ति है, तो उसका मतलब होता है कॉन्स्ट्रू। एग्जाम्पल है don't construe my silence as my weakness, मेरी खामोशी को मेरी कमज़ोरी मत समझो। नेक्स्ट वर्ड है परूज। परूज एक वर्ब है जिसका मतलब होता है ध्यान से पढ़ना, मन लगाकर पढ़ना या अवलोकन करना। एग्जाम्पल है students were perusing the chapter to get the correct answers of their questions. छात्र अपने प्रश्नों के सही उत्तर पाने के लिए पाठ को ध्यानपूर्वक पढ़ रहे थे या मन लगाकर पढ़ रहे थे। जब हम किसी चैप्टर को बहुत ही केयरफुली पढ़ते हैं तभी हमें उससे रिलेटेड क्वेश्चंस के आंसर्स मिलते हैं। तो परूज का मतलब होता है ध्यान से पढ़ना। Next word is suave. Suave एक एडजेक्टिव है जिसका मतलब होता है शिष्ट, सौम्य, मधुर, सभ्य या मीठा बोलने वाला, मतलब कि बहुत ही ज़्यादा पोलाइटली बोलने वाला लेकिन चापलूस। मतलब किसी की चापलूसी करने के लिए, किसी से अपना काम निकलवाने के लिए या किसी को अपनी कोई बात मनवाने के लिए किसी की चापलूसी करना या किसी की बटरिंग करना, जिसको कहते हैं मक्खन लगाना। एग्जाम्पल देखते हैं, the suave salesman is able to sell all his products to the customers. विनम्र या शिष्ट या कह सकते हैं चापलूस विक्रेता अपने सभी उत्पादों को ग्राहकों को बेचने में सक्षम होता है। ये क्वालिटी होती है एक सेल्समैन की, वो शिष्ट होता है लेकिन चापलूस भी होता है। तो स्वाव का मतलब होता है शिष्ट, मधुर लेकिन चापलूस। अगला वर्ड है अट्रोशस। अट्रोशस भी एक एडजेक्टिव है जिसका दो मीनिंग होते हैं, जिसके फर्स्ट मीनिंग होता है बहुत ख़राब, घटिया या अप्रिय। कोई चीज़ या कोई सिचुएशन जो बहुत ही ज़्यादा ख़राब होती है या बहुत ही ज़्यादा ख़राब क्वालिटी की होती है, जो कि अच्छी नहीं लगती है। सेकंड इसका मीनिंग होता है वो होता है अति निर्दयी, दहलाने वाला या भयानक। मोस्टली इसका यूज़ हम क्राइम के लिए करते हैं, मतलब दिल दहलाने वाला जो क्राइम होता है उसके लिए करते हैं। एग्जाम्पल्स की तरफ बढ़ते हैं। फर्स्ट एग्जाम्पल है There are atrocious conditions of people in the slum areas of the city. शहर के झुग्गी झोपड़ी वाले इलाकों में लोगों के बहुत ख़राब हालात हैं, यानी कि बहुत ही घटिया हालात हैं। तो फर्स्ट मीनिंग से ये सेंटेंस है। सेकंड मीनिंग से है he is arrested for committing an atrocious crime. उसे एक जघन्य मतलब कि दिल दहलाने वाले अपराध को करने के आरोप में गिरफ्तार किया गया है। तो अट्रोशस मतलब बहुत ख़राब और भयानक। अगला वर्ड है वेनरेट। वेनरेट एक वर्ब है जिसका मतलब होता है सम्मान करना, आदर करना, श्रद्धा होना, श्रद्धापूर्वक व्यवहार करना या पूजना। मतलब किसी की या किसी चीज़ की बहुत ही ज़्यादा रिस्पेक्ट करना, उसे बहुत ही ज़्यादा श्रद्धा से देखना, जिसको हम बोलते हैं पूजना। एग्जाम्पल है we should teach our children to venerate our national flag as a holy thing. हमें अपने बच्चों को अपने राष्ट्रीय ध्वज का पवित्र वस्तु के रूप में आदर करना सिखाना चाहिए या उसे पूजना सिखाना चाहिए या उसके प्रति श्रद्धा रखनी सिखानी चाहिए। तो वेनरेट का मतलब होता है सम्मान करना या पूजना। नेक्स्ट वर्ड है वांटिंग। वांटिंग भी एक एडजेक्टिव है जिसका मतलब होता है कम, अपर्याप्त, नाकाफ़ी, कमी या नामौजूदगी। मतलब कोई चीज़ जो बहुत कम है या फिर बिल्कुल भी नहीं है, तो उसके लिए हम वांटिंग का यूज़ करते हैं। एग्जाम्पल से क्लियर करते हैं। Despite of being fail in the exam he doesn't have wanting of enthusiasm to prepare for another attempt. परीक्षा में अनुत्तीर्ण होने के बावजूद उसमें एक और प्रयास की तैयारी के लिए उत्साह की कमी नहीं है। मतलब वो फेल हो गई एक बार, लेकिन दूसरे जो प्रयास करेगी वो या दूसरी बार जो एग्ज़ाम देगी उसके लिए तैयारी करने में उसमें उत्साह की कोई कमी नहीं है। एंथुजियाज्म का मतलब होता है उत्साह और वांटिंग मतलब कमी या नामौजूदगी। अगला वर्ड है फ्लस्टर। फ्लस्टर नाउन भी है और वर्ब भी है। इसको हम एज अ नाउन भी यूज़ कर सकते हैं और सेंटेंस में एज अ वर्ब भी यूज़ कर सकते हैं। एज अ नाउन इसका मतलब होता है घबराहट, परेशानी या उलझन, और एज अ वर्ब इसका मतलब होता है घबराहट, उलझन या परेशानी में डालना। मतलब किसी को कोई बहुत सारा काम देकर उसे घबराहट में डाल देना या उसको पैनिक कर देना, बहुत सारा काम देकर बहुत ही ज़्यादा पैनिक कर देना किसी को। एग्जाम्पल्स देखते हैं। फर्स्ट एग्जाम्पल है if you do any work in the fluster you can never do it perfectly. यदि आप किसी काम को घबराहट में करते हैं तो आप उसे कभी भी अच्छी तरह से नहीं कर सकते हैं। इस सेंटेंस में हमने फ्लस्टर को एज अ नाउन यूज़ किया है। अब एज अ वर्ब देखते हैं कैसे यूज़ कर सकते हैं इसको। Nothing can fluster her because she is a very calm lady. उसे कुछ भी परेशान नहीं कर सकता है क्योंकि वह बहुत ही शांत महिला है। यहाँ पर हमने फ्लस्टर को एज अ वर्ब यूज़ किया है। अगला वर्ड है इंजेंडर। इंजेंडर एक वर्ब है जिसका मतलब होता है पैदा करना, उत्पन्न करना, उजागर करना या सामने लाना।
मतलब किसी चीज़ के सामने आने का या किसी चीज़ के पैदा होने का कारण बनना। एग्जाम्पल से क्लियर करते हैं। His new film has engendered a lot of controversy. उसकी नई फिल्म ने काफ़ी विवाद खड़ा कर दिया है। विवाद खड़ा कर दिया मतलब विवाद उत्पन्न कर दिया है या विवाद सामने आ गया है उस फिल्म की वजह से। तो इंजेंडर का मतलब होता है पैदा करना या सामने लाना। अगला वर्ड है प्रीडिलेक्शन। प्रीडिलेक्शन एक नाउन है जिसका मतलब होता है गहरा झुकाव, अनुराग या गहरी पसंद, मतलब कि कोई चीज़ जो बहुत ही ज़्यादा पसंद होती है। जैसे एग्जाम्पल से क्लियर करते हैं। I had a predilection for having chocolates in my childhood but now I don't like it. मुझे बचपन में चॉकलेट खाने का शौक़ था या बहुत ज़्यादा पसंद थी मुझे चॉकलेट, लेकिन अब मुझे यह पसंद नहीं है। अगला वर्ड देखते हैं क्या है। अगला वर्ड है ओडियम। ओडियम एक नाउन है और प्रीडिलेक्शन का अपोजिट वर्ड है, जिसका मतलब होता है घृणा, नफरत, अरुचि या नापसंदगी। प्रीडिलेक्शन का मतलब था बहुत ज़्यादा पसंदगी और ओडियम का मतलब है नापसंदगी या अरुचि। एग्जाम्पल है the movie is facing odium from public for its controversial title. Film अपने विवादास्पद शीर्षक के लिए जनता की नफरत का सामना कर रही है। मतलब अपने कंट्रोवर्शियल टाइटल की वजह से लोगों की अरुचि का सामना कर रही है, मतलब लोग उसे पसंद नहीं कर रहे हैं। तो ओडियम का मतलब होता है घृणा, नफरत, अरुचि या नापसंदगी। अगला वर्ड है डेरोगेट। डेरोगेट एक वर्ब है जिसका मतलब होता है अनादर करना, अपमान करना या तिरस्कार करना। स्टार्टिंग में हमने एक वर्ड सीखा था वेनरेट। ये वेनरेट का अपोजिट है, मतलब एंटोनिम वर्ड है। वेनरेट का मतलब होता है आदर करना और डेरोगेट का मतलब होता है अनादर करना। एग्जाम्पल है we should never derogate our parents and teachers. हमें कभी भी अपने माता पिता और शिक्षकों का अपमान नहीं करना चाहिए या अनादर नहीं करना चाहिए या तिरस्कार नहीं करना चाहिए। तो डेरोगेट मतलब अनादर करना, अपमान करना या तिरस्कार करना। अगला वर्ड है इनोक्यूअस। इनोक्यूअस एक एडजेक्टिव है जिसका मतलब होता है अहानिकर, हानिहीन, हानि रहित या नुकसान ना पहुंचाने वाला, मतलब कि हार्मलेस, जिससे हमें कोई भी हार्म ना हो या कोई भी नुकसान ना हो। एग्जाम्पल देखते हैं। This is an innocuous medicine so there is no need to worry if it is taken by your baby. यह एक अहानिकर दवा है या हानि रहित दवा है, इसलिए यदि आपके बच्चे ने इसे ले लिया है तो चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो इनोक्यूअस मतलब नुकसान ना पहुंचाने वाला। Next word is obtuse. Obtuse एक एडजेक्टिव है जिसका मतलब होता है मंद बुद्धि, कम अक्ल, बेअक्ल या मतिमंद, मूर्ख या बेवकूफ़। मतलब जिसको ज़्यादा समझ नहीं होती है या मूर्ख होता है वो बेवकूफ़ होता है। एग्जाम्पल है the obtuse student was not able to answer a single test question. मंदबुद्धि या कम अक्ल या मूर्ख छात्र एक भी परीक्षा प्रश्न का उत्तर देने में सक्षम नहीं था।
तो ऑब्ट्यूज का मतलब होता है कम अक्ल या मूर्ख या फिर बेवकूफ़। अगला वर्ड है हमारी लिस्ट में इलेटेड। इलेटेड एक एडजेक्टिव है जिसका मतलब होता है अति प्रसन्न, बहुत खुश, प्रफुल्लित या उल्लासित, मतलब बहुत ही ज़्यादा हैप्पी या बहुत ही ज़्यादा खुश। एग्जाम्पल है our team was elated for winning the trophy in the state level cricket competition. हमारी टीम राज्य स्तरीय क्रिकेट प्रतियोगिता में ट्रॉफी जीतने के लिए उत्साहित थी या ट्रॉफी जीतने पर बहुत ही ज़्यादा खुश थी, बहुत ही ज़्यादा प्रसन्न थी। तो इलेटेड मतलब बहुत खुश। अगला वर्ड है जो कि हमारी वीडियो का लास्ट वर्ड है, जो है डॉगमेटिक। डॉगमेटिक एक एडजेक्टिव है जिसका मतलब होता है कट्टर, हठी, बेअदब, हठधर्मी या अडिग। मतलब कोई ऐसा व्यक्ति जो ये सोचता है कि मैं ही सही हूँ या मेरे व्यूज़ या जो मैं सोचता हूँ बस वही सही है, बाकी हर कोई गलत है, हर कोई रॉन्ग है। एग्जाम्पल है he is a dogmatic person so everybody avoids to talk to him. मतलब वह एक हठधर्मी व्यक्ति है या हठी व्यक्ति है, इसलिए हर कोई उससे बात करने से बचता है। मतलब वो सोचता है कि बस वही सही है, बाकी सब गलत है, इसलिए हर कोई उससे बात करने से बचता है। तो डॉगमेटिक मतलब हठी या बेअदब। तो ये था आज का वीडियो जिसमें मैंने आपके साथ fifteen advanced English words share किए हैं जिनको आप अपने डेली कॉन्वर्सेशन में यूज़ कर सकते हैं। इन वर्ड्स को अपने वोकेबलरी बैंक में ऐड करके अपनी वोकेबलरी को इन्हेंस कर सकते हैं। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और अगर अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब करें। मिलती हूँ जल्दी ही एक और नॉलेजेबल वीडियो के साथ। तब तक कुछ नया सीखते रहें, अपनी नॉलेज को बढ़ाते रहें, साथ ही अपने कॉन्फिडेंस को बूस्ट करते रहें।